अब आ जाते हैं PARALLEL SPACE FORCES के ऊपर, ठीक है। तो PARALLEL SPACE FORCES बहुत इजी है एंड आपको जो है अब यहाँ पर जो फोर्सेस निकालने का काम है ना वो यहाँ पे आधा हो जाता है, क्योंकि फोर्सेस डायरेक्टली गिवन है। आप देख लो फोर्सेस आपको डायरेक्टली गिवन है, आपको कौन सी चीज़ें याद रखनी है देख लो। PARALLEL SPACE FORCE SYSTEM में आपको यहाँ पर समझो ये आपकी, अ, कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है, ये आपकी कोऑर्डिनेट एक्सिस है, तो आपको जो भी फोर्सेस गिवन होंगे वो ऐसे गिवन होंगे। सपोज ये ए है, ये एफ ए है, यहाँ पर अगर गिवन है सपोज यहाँ पे ऐसे गिवन है, है ना, तो यहाँ पर ये ऐसे आप लिखोगे एफ बी, ठीक है, ऐसे आपको फोर्सेस गिवन होंगे, यानी कि PARALLEL फॉर्मेट में फोर्सेस गिवन होंगे, ठीक है, समझ में आ गया। एंड आपको यहाँ पर भी आर बार कैसे निकालना है, आपको सेम क्या निकालना है, F one plus F two plus F three, ठीक है। यहाँ पर आपको जो कोऑर्डिनेट्स निकालने होंगे वो कैसे निकालने होंगे, सपोज कोई भी कोऑर्डिनेट आपको निकालना है एक्स वाई जेड, ठीक है, वो किससे कैलकुलेट करोगे, वैरिग्नन्स थ्योरम से कैलकुलेट करोगे, ठीक है। वैरिग्नन्स थ्योरम यूज होगी एंड वैरिग्नन्स थ्योरम क्या यूज होगी, summation of M O F, है ना, moment at, at point O, ठीक है, is equal to what, summation of all the forces यहाँ पर एंड यहाँ पर है रिजल्टेंट के, ठीक है। तो sum-, summation of moment of all forces equal to summation of moment of resultant, ठीक है। तो ये वाला आपको कॉन्सेप्ट यूज करना है। एंड एक और चीज़ यहाँ पर आपको अब यूज करनी पड़ेगी, वो ही आपका जो आपने सब, हमने सबने पढ़ा हुआ है ये बचपन में, क्या है ये, ये है आपका आई जे कैप वाला, है ना, आई जे के, ठीक है। तो इसमें आपको ये वाला प्रोसीजर जो है ये आपको पता ही है क्या होता है, आई इंटू जे करेंगे तो क्या आना चाहिए, के आना चाहिए, जे इंटू के करेंगे तो क्या आना चाहिए, देखो जे इंटू के यानी कि ऐसा तो आपका आएगा क्या, आई कैप, है ना। उसके बाद क्या आएगा, आई इंटू के करेंगे तो आई इंटू के करेंगे तो क्या आना चाहिए, जे आना चाहिए। एंड अगर जे इंटू आई करेंगे, जे इंटू आई करेंगे यानी उल्टा जाएंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस। तो ये सबको पता है, बस ये वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर यूज होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आपका SPACE FORCES जो कि है PARALLEL वाला, ठीक है, PARALLEL SPACE FORCES। तो उसमें आपको क्वेश्चन क्या आएगा, देखो कुछ ऐसा क्वेश्चन आएगा, अ स्क्वायर फाउंडेशन मैट, ये एक मैट है स्क्वायर फाउंडेशन में, it supports the four columns, ठीक है। तो A B C, A B D E given है, O B D E given है, चलो कुछ भी गिवन है हम वही काम करेंगे। यहाँ पर determine the magnitude and point of application of resultant. तो यहाँ पर हमें डिटरमाइन द मैग्नीट्यूड यानी कि रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड और point of application of resultant of four load जो है वो फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो चलो अब हमें क्या करना होगा, सबसे सबसे पहले हम जो है कोऑर्डिनेट्स निकाल लेंगे। मैं यहीं पे लिख देती हूँ कोऑर्डिनेट्स, आप क्या लिखोगे, अब देखो ये एक्स एक्सिस, ये जेड एक्सिस, ये वाई एक्सिस, यानी कि ये ओरिजिन हो जाएगा, तो इसके सारे के सारे, अ, जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो ज़ीरो हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद देख लो बी है, है ना, बी। अब इसके पास आप कैसे जाओगे, देखो सपोज आप ऐसे समझो कि इसके पास आप ऐसे आ रहे हो, इसके पास आप ऐसे आ रहे हो, इसको कोई फोर्स समझ लो, ठीक है। तो इस पे, इसके पास आने के लिए आप कैसे आओगे, पहले इधर आओगे फिर इधर आओगे, है ना, पहले इधर आओगे फिर इधर आओगे, करेक्ट ना। तो अब ये स्क्वायर है, है ना, इसका मतलब देखो यहाँ पे सिक्स फोर यानी टेन, यहाँ पर फाइव फाइव यानी कि टेन, यानी कि पूरा किसका स्क्वायर है, टेन मीटर का जो है वो स्क्वायर है, टेन मीटर की साइड का स्क्वायर है। तो आप देखो बी, यहाँ पर से टेन मीटर होगा करेक्ट ना? तो यहाँ पर आपका जो बी के कोऑर्डिनेट्स आएँगे वो क्या आएँगे? देखो ये यहाँ पर है, यानी कि पॉजिटिव जेड एक्सिस में जा रहा है पॉजिटिव जेड एक्सिस में टेन आएगा, ठीक है? फिर यहाँ से इधर आ रहा है, यानी कि ये क्या है देखो तो ये आपके किसके PARLELLEL है? एक्स एक्सिस के PARLELLEL है, यानी कि फोर है ना? तो यहाँ पर आ जाएगा फोर एंड ये आ जाएगा जीरो तो ये आ गए आपके कोऑर्डिनेट्स फॉर पॉइंट बी अब कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट डी देखो तो इसको इसके लिए समझो कि आप ऐसे आ रहे हो, है ना? इसके लिए आपको ऐसे आना है, इसका मतलब आप ऐसे जाके फिर ऐसे आओगे, है ना? तो डी के लिए डी के लिए यहाँ पर कोऑर्डिनेट्स लिख देती हूँ। यहाँ पर से आप ऐसे आओगे, यानी एक्स एक्सिस में आप आओगे कितने? टेन मीटर है ना? स्क्वायर है सपोज ठीक है? यहाँ पर स्क्वायर ही है तो यहाँ पर आप लिखोगे कितना? यहाँ पर आएगा टेन ठीक है? देन उसके बाद देखो वाई एक्सिस में कुछ भी नहीं है जीरो लिख लो एंड यहाँ से जो है आपका ये कितना है? फाइव मीटर किस क्या है ये? तो आप देखो ये किसके PARLELLEL है तो जेड एक्सिस के पॉजिटिव जेड एक्सिस के PARLELLEL है तो यहाँ पर आ जाएगा ये, ठीक है? उसके बाद देख लो तो ई है। ई यानी कि यहाँ पर से देखो आप ओरिजिन से आओगे तो डायरेक्टली इधर आ जाओगे, यानी कि पूरा एक्स एक्सिस पर प्रेजेंट है तो एक्स एक्सिस से यहाँ पर आ जाएगा आपका टेन एंड बाकी ये हो जाएँगे ज़ीरो ज़ीरो ठीक है? तो ये हो जाते हैं आपके चार forces F one F two F three F four ठीक है? तो बस आपको ऐसे ही ध्यान में रखना है, बहुत सिंपली आपको कोऑर्डिनेट्स मिल जाएँगे, ठीक है? ऐसे ही करो, ऐसे ही कोऑर्डिनेट्स जैसे मैंने बोला ना कि इस डिस्टेंस से इस डिस्टेंस तक तो ऐसे ही आप जाओ, ठीक है? तो सब ईजीली समझ में आ जाएगा आपको। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको रिजल्टेंट फाइंड आउट कर लेना है। देख लो अब रिजल्टेंट फ़र्स्ट स्टेप में ही आ जाएगा। कैसे आएगा? मतलब अभी तक हम कितना प्रोसीजर कर रहे थे, ये पूरा मतलब ये इतना सब करने के बाद एंड में हमें रिजल्टेंट मिल रहा था। अब आपको जो रिजल्टेंट बहुत सिंपली मिल जाएगा। कैसे मिलेगा सबसे पहले देख लो। अब आपको क्या समझना है कि ये जो है ना, इस वाले को मैं F1 बोल देती हूँ, ठीक है? इसको F2 बोल देती हूँ, इसको F3 बोल देती हूँ एंड इसको F4 बोल देती हूँ, ठीक है? फोर्सेस में बात करेंगे तो ईजी समझ में आएगा। तो अब देखो F1 क्या है। F1 है आपका कितना है? 40 किलो न्यूटन। लेकिन देखो अब हमें लिखना है किस वाले फॉर्मेट में, आई जे के वाले फॉर्मेट में लिखना है। तो आप ये देखो कि ये किधर पॉइंट आउट हो रहा है, नीचे पॉइंट आउट हो रहा है, यानी कि Y axis negative Y axis में पॉइंट आउट हो रहा है। तो यहाँ पर आप लिखोगे माइनस जे कैप, क्योंकि जे ऑफकोर्स वाई एक्सिस के लिए हम डिनोट करते हैं तो माइनस, क्योंकि ये नीचे जा रहा है तो माइनस, इसका मतलब क्या आ जाएगा, minus forty kilo newton, minus forty kilo newton J cap, ठीक है। तो ये हो गया। तो इसको आप कैसे लिख सकते हो, ऐसे भी लिख सकते हो, minus forty J cap kilo newton, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका एफ वन, ठीक है। अब निकालो एफ टू, तो एफ टू कैसे निकालोगे, एफ टू देखो तो एफ टू है यहाँ पर, कितना है, अगेन वाई एक्सिस में ही है, है ना। तो अब जैसे PARLELLEL हम बात कर रहे हैं तो सब वाई एक्सिस में ही होंगे, तो अगेन माइनस है तो माइनस आप यहाँ पर क्या लिखोगे, minus twenty J cap kilo newton, ठीक है। समझ में आ गया कैसे लिखना है। उसके बाद आप एफ थ्री लिखोगे। एफ थ्री कैसे लिखोगे, देखो ये अगेन नीचे की डायरेक्शन में है लेकिन एट है, तो minus eight J cap kilo newton, ठीक है ना। अब एफ फोर लास्ट वाला कैसे लिखोगे, अगेन वही डायरेक्शन में है तो minus twelve J cap kilo newton. तो ये सारे के सारे फोर्सेज आ गए डायरेक्टली जस्ट बाय ऑब्जर्वेशन, है ना। कॉन्करेंट जितना हमें बिल्कुल भी तामझाम यहाँ पे नहीं करना पड़ा।
आर बार आप डायरेक्टली कैसे निकाल लोगे देखो, तो आर बार आप डायरेक्टली निकाल लोगे, यहाँ पर है माइनस फोर्टी, यहाँ पर है माइनस ट्वेंटी, यहाँ पर है माइनस एट, यहाँ पर है माइनस ट्वेल्व, तो क्या मिल जाएगा minus eighty J cap kilo newton मिल गया आपको रिजल्टेंट, यानी कि आपका आधा क्वेश्चन यहीं पे सॉल्व हो गया। समझ में आ गया ना, आधा क्वेश्चन आपका यहीं पे सॉल्व हो गया, जो कि हमें डिटरमाइन द मैग्नीट्यूड बोला था, है ना। अब क्या करेंगे हम, अब अब निकालना है point of application of resultant, यानी कि हम सबसे पहले क्या कर लेंगे, आप अब जैसे मैंने बोला हमें वैरिग्नन्स थ्योरम निकालनी है ना, वैरिग्नन्स थ्योरम का यूज़ करना है। तो जैसे यहाँ पर है summation of moment of all forces is equal to summation of moment of resultant. तो summation of moment of resultant के लिए हम moment of resultant at point O निकाल लें, तो क्या निकालेंगे हम, कोई ना कोई पॉइंट ऑफ, मतलब कोई ना कोई कोऑर्डिनेट्स होंगे, तो वो हम क्या समझ लेते हैं, X I cap plus Y J cap plus Z K cap, ठीक है ना, ये हम फाइंड आउट कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर जो ये है क्या कि यानी कि जो फोर्स है वो हमें पता चल गया है, that is your minus eighty J cap kilo newton, ठीक है ना। तो मतलब जो फाइंड आउट नहीं किया है उसको हमने एक्स वाई जेड में लिख दिया, एंड जो फाइंड आउट किया है उससे हमने जो है जितना हमें पता है उतना काम हम करते जा रहे हैं। अब आपको क्या कर लेना है, सिंपली आपको एट्टी को अंदर मल्टीप्लाई करते जाना है, तो माइनस एट्टी एक्स हो जाएगा, एंड यहाँ पर देखोगे तो I cap into J cap हो जाएगा, ठीक है ना। अब आपको ये वाला कॉन्सेप्ट यूज़ करना होगा, समझ में आ गया। अब यहाँ पर देखोगे तो प्लस प्लस नहीं माइनस आएगा क्या, माइनस एट्टी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना, तो माइनस एट्टी वाई आएगा, J cap into J cap, अब ये तो जीरो ही हो जाएगा। अब यहाँ पर माइनस ऑफ एट्टी एंड यहाँ पर क्या करना है, माइनस ऑफ एट्टी से K cap into J cap करना है, ठीक है। बिल्कुल भी सीक्वेंस चेंज मत करना वरना आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या लिखना होगा, ये देखो I cap into J cap, यहाँ पे देख लो तो I cap into J cap होता है के कैप, तो minus eighty x K cap, ठीक है। और ये वाला जो है ये तो जीरो ही हो जाएगा क्योंकि J cap into J J cap है, and minus eighty K into J, यानी कि के इंटू जे उल्टा आ रहे हैं तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस आई, यानी कि यहाँ पर माइनस है तो माइनस माइनस हो जाएगा plus eighty Z I cap, ठीक है। तो ये आ गया आपका moment of resultant at point O, ठीक है। तो ये आ गया इसके लिए, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हम फोर्सेस के लिए फाइंड आउट करेंगे। ये वाला जो पार्ट है ये हमने कर लिया, अब ये वाले पार्ट के लिए आएंगे तो हमें सब हर फोर्सेस के लिए अलग मोमेंट निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करती हूँ, दूसरा पेज ले लेती हूँ एंड यहाँ पर करती हूँ, ठीक है। रिजल्टेंट तक का यहाँ पे हो गया। अब हम निकालेंगे moment at point O with respect to F one, ठीक है, ऐसे निकालेंगे। तो यही यहाँ पर वही वाला आपको फॉर्मूला यूज करना है, कौन सा, आर बार आपका होगा कहाँ से, ओ से ओ से ओ तक ही होगा, क्योंकि ठीक है यहाँ पर समझ में आ रहा है ना, हम ओ से ओ से ही बात कर रहे हैं, तो ओ से ओ तक होगा एंड यहाँ पर इंटू एफ वन होगा। बिलीव मी, अगर आपने एफ वन पहले ले लिया एंड इसको बाद में लिया तो भी आपका आंसर जो है वो नेगेटिव फॉर्मेट में आ जाएगा, गलत नहीं आएगा, नेगेटिव फॉर्मेट में आ जाएगा। तो आपको क्या करना ही पड़ेगा, बाद में चेंज करना पड़ेगा। इससे अच्छा आप यही वाला फॉर्मूला याद रखो, ठीक है। अब देखो यहाँ से ये ओरिजिन है, ओरिजिन है यानी कि सारे डिस्टेंस जीरो है, तो ये तो डायरेक्टली जीरो आ जाएगा, ठीक है। इसका हमें कोई ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली ये जीरो आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, M at point O F two के लिए फाइंड आउट करना है। तो आप क्या करोगे, एफ टू यानी कि आपका ओ से बी तक है, है ना, ओ से बी तक है।
आर बार इंटू आपको एफ टू कर देना है, समझ में आ गया ना। तो आप क्या करोगे सिंपली यहाँ पर एफ, आर ओ, ये एफ टू यहाँ पर बार ले लेना, ठीक है, बार ले लेना। तो यहाँ पर क्या आएगा R bar of O B, R bar of O B, यानी कि आप देखो तो आपका ओ और बी किधर है, अब यहाँ पर ये बी है और ये ओ है, यानी कि आपको क्या करना है बी माइनस ओ करना है। तो फोर माइनस जीरो आपका आ जाएगा फोर आई कैप, ठीक है। रिमेंबर आई जे कैप के फॉर्मेट में लिखना है, जीरो माइनस तो जीरो ही हो जाएगा, टेन फिर माइनस जीरो यानी कि अगर अगेन यहाँ पर आ जाएगा प्लस टेन के कैप, ठीक है, जे कंपोनेंट जीरो है। एंड यहाँ पर देख लो तो एफ टू, अब यहाँ पर एफ टू क्या है, एफ टू यहाँ पर आ जाएगा ये, दैट इज यहाँ पर ट्वेंटी किलो न्यूटन है, हमने क्या निकाल लिया है यहाँ पर देख लो माइनस ट्वेंटी जे कैप, ठीक है। तो सिंपल है माइनस ट्वेंटी जे कैप। अब आपको क्या कर लेना है, वही चीज़ आपको मल्टीप्लाई करते जाना है। अब इसका मल्टीप्लिकेशन सिंपल नहीं होगा, वही मैंने बोला आई जे के वाला फॉर्मेट यूज़ करना है। तो फोर्टी इंटू एटी यानी कि माइनस एटी हो जाएगा, लेकिन I cap into J cap क्या होगा, I cap into J cap आपका के कैप हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर माइनस टू हंड्रेड होगा। And K cap into J cap क्या होगा देख लो, K cap into J cap वही हो जाएगा माइनस यानी कि प्लस आई कैप, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा ये पूरा फॉर्मेट में आपका किलो न्यूटन, ठीक है। तो ये मिल गया। अब आपको फाइंड आउट करना है M at point O with respect to F three, तो क्या मिल जाएगा यहाँ पर आपको आर ओ, यहाँ पर एफ थ्री के लिए देख लो, एफ थ्री के लिए है डी, है ना, तो आर ओ डी बार, ठीक है, आर ओ डी बार, यहाँ पर ये भी देखते चलो, ठीक है। उसके बाद इंटू एफ थ्री कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लोगे ओ डी यानी कि डी माइनस ओ करेंगे हम, सॉरी डी माइनस ओ करोगे तो डी के लिए देखो टेन माइनस जीरो, तो यहाँ पर आ जाएगा कितना ten I cap plus zero, ये जीरो हो जाएगा। यहाँ पर जेड के लिए है फाइव माइनस जीरो यानी कि प्लस फाइव के कैप, ठीक है, प्लस फाइव के कैप। अब देख लो कि एफ थ्री, एफ थ्री हमने क्या फाइंड आउट करा हुआ है, minus eight J cap kilo newton, ठीक है ना। तो अब आपको क्या कर लेना है, जस्ट इसको मल्टीप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पर आ जाएगा eighty, I cap into J cap होगा आपका के कैप, ठीक है, I cap into J cap K cap हो गया, माइनस ऑफ फोर्टी, फाइव एट ज़ा फोर्टी के इंटू जे यानी कि आपका आ जाएगा कितना, K into J again minus I यानी कि प्लस आई कैप, ठीक है। तो ये आ गया आपके लिए किसके लिए, किलो न्यूटन में, ये आ गया M because of F three, ठीक है। अब लास्ट वाला फाइंड आउट करना है एफ फोर, ठीक है। देखो लेंदी है ना, प्रोसीजर हम वही कर रहे हैं, जस्ट लेंदी है और कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर आप देख लो तो एफ फोर ओ ई तक जा रहा है ना, तो O E bar into F four bar कर लेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, ओ ई यानी कि ई माइनस ओ करेंगे तो टेन आई कैप, ठीक है, टेन आई कैप हो जाएगा, इंटू जीरो जीरो हो गया, जीरो जीरो यानी कि सिर्फ टेन आई कैप बचा है। चलो सिंपल कैलकुलेशन हो जाएंगे, एफ फोर है आपके लिए माइनस ट्वेल्व जे कैप, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस वन ट्वेंटी, अब आई इंटू जे आ जाएगा के कैप किलो न्यूटन, ठीक है। तो ये हो गया आपके सारे के सारे आ, मतलब moments with respect to forces. अब आपको लगा देनी है बाय वेरिग्नन्स थ्योरम, है ना, बाय वेरिग्नन्स थ्योरम।
बाय वारिग्नन्स थ्योरम। अब ये देखो, जिन्होंने इनसेम में स्टडी नहीं करी होगी उनको ये समझ में नहीं आएगा कि वैरिग्नन्स थ्योरम क्या है। चलो वही फॉर्मूला यूज़ करना है तो यही फॉर्मूला, लेकिन अगर आपने इनसेम में भी अच्छे से करा होगा तो आपको पता होगा इसका यूज़ क्या है। तो क्या है formula, summation of moment of all forces is equal to moment of resultant, है ना। तो summation of moment of all forces है, इसका मतलब आपको क्या कर लेना है, सारे के सारे जो टर्म्स यहाँ पर फाइंड आउट कर रहे हैं उनका एडिशन करना है यहाँ पर, एंड आपका जो हमने रिजल्टेंट किसके लिए, मोमेंट ऑफ फ्रॉम रिजल्टेंट जो फाइंड आउट किया वो ये किया है ना, ये वाला किया, समझ में आ गया। तो आपको डायरेक्टली आप इसको यहाँ पे ऐसे लिख सकते हो, कैसे लिखोगे, अब देखो ये आई कैप मैं पहले लिख लूँ, के कैप बाद में लिखूंगी तो चलेगा ना, तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ A eighty Z I cap minus eighty X K cap, ठीक है। तो ये वाला तो क्लियर है हमारे पास। अब हमें निकालना है ये वाला, है ना, तो इसके लिए हम क्या कर लेंगे, मैं डायरेक्टली ऐड कर लेंगे, ये जो है ना यहाँ पर डायरेक्टली ऐड कर लेंगे आई आई के कंपोनेंट्स, जे जे के कंपोनेंट्स और के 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 कंपोनेंट्स। यहाँ पर हमें लकीली जे के कोई कंपोनेंट ही नहीं है ना, आई और के के अंदर ही है हमारा रिजल्टेंट। तो सबसे पहले आई के कर लेंगे, तो यहाँ पर देखो 200 है ना, plus two hundred plus forty plus यहाँ पर आई कैप नहीं है तो यहाँ पर आ जाएगा टू फोर्टी आई कैप, ठीक है, टू फोर्टी आई कैप। अब के वाला कर लो, जे तो कोई है नहीं, है ना, तो जे यहाँ पर के के लिए क्या आ जाएगा, minus eighty minus eighty minus one twenty, तो यहाँ पर आ जाएगा minus two eighty K cap, minus two eighty K cap, ठीक है। अब देख लो, अब इसको देख के आपको क्या समझ में आ रहा है, हम डायरेक्टली क्या कर देंगे, इक्वेटिंग द कोएफिशिएंट्स, ठीक है, equating the coefficients. I hope कि आपको इजीली समझ में आ रहा है, बिल्कुल कॉम्प्लिकेसी हम नहीं कर रहे हैं। तो आपको आई के जो कंपोनेंट्स है, कोएफिशिएंट्स है, आपको उनको इक्वेट कर देना है, यानी कि 240 इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, एट जेड हो जाएगा, एंड यहाँ पर माइनस टू एट्टी किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस एटी एक्स के इक्वल हो जाएगा, यानी कि एक्स और जेड हमें मिल जाएगा। एंड हमें वही पूछा था पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन, ठीक है। तो यहाँ पर जेड क्या आ जाएगा, जेड आएगा टू फोर्टी अपॉन एट, है ना, two forty upon eight simply आ जाएगा थ्री मीटर, ठीक है, जेड कंपोनेंट। यहाँ पर माइनस माइनस कैंसिल हो गया, एक्स आ जाएगा two eighty upon eighty, two eighty upon eighty, यानी कि आप देख लो करके कितना आ रहा है ये, टू एट्टी अपॉन एट्टी, तो आंसर आएगा three point five, three point five metre from X axis, ठीक है। तो ये है आपका पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन। समझ में आ गया कितना सिंपली हमने कर लिया, मैंने बहुत इजीली आपको बताया है, टाइम देके मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ इसीलिए टाइम जा रहा है, लेकिन अगर आपने एक बार समझ लिया ना, अब भी आपने टाइम दे दिया तो आपको एग्जाम में इसको टाइम देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो ये है फॉर्मेट एंड ये है procedure for your parallel space forces, ठीक है। कॉन्करेंट के लिए क्या है वो मैंने आपको बता दिया, PARALLEL के लिए अब हमने कर लिया। अब एक प्रैक्टिस के लिए कर लेते हैं कौन सा वाला, PARALLEL का, ठीक है। तो आपको समझ में आ जाएगा कि बेसिकली हमें करना क्या है। तो ये है, ऐसे वाले क्वेश्चंस भी हैं, ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप इसको कैसे करोगे देख लो।
पूछा क्या है हमें? Three forces 20 kilo newton 30 kilo newton and 40 kilo newton act normal X Y plane as shown find the magnitude direction and point of application of resultant forces ठीक है? अगेन हमें पॉइंट ऑफ़ एप्लीकेशन पूछा है मैग्नीट्यूड पूछा है डायरेक्शन पूछा है। एक बात यहाँ पर हमें अच्छी है एंड इस क्या है वो चीज़ आपने देख ली होगी कि कोऑर्डिनेट्स जो है वो डायरेक्टली गिवन है। यानी कि वो वाली टेंशन खत्म हो गई हमारे, वो कोऑर्डिनेट्स जो है ना वो फाइंड आउट करने वाली। तो डायरेक्टली अब हम यहाँ से स्टार्ट कर लेंगे। हमें सबसे पहले निकालने होंगे फोर्सेस ठीक है? तो मैं कौन से कौन से फोर्सेस को क्या क्या बोल रही हूँ? तो देखो थर्टी वाले को मैं बोल देती हूँ एफ़ ए ठीक है? ए से जा रहा है, इसीलिए एफ़ ए बोल देती हूँ। ये वाला जो है बी से जा रहा है तो इसको एफ़ बी बोल देती हूँ। ये वाला जो है ये इसको एफ़ सी बोल देती हूँ। अच्छी बात एक और आ गई कि तीन ही फोर्सेस हैं, ठीक है? तो ईजी क्वेश्चन है, ठीक है? ईजी क्वेश्चन है। कैसे करोगे? देखो एफ़ ए बार आपको निकालना है तो कैसे निकालोगे? तो देखो ये ऊपर जा रहा है, ठीक है? अब देख लो एक्स एक्सिस ये है वाई ये है जेड ये है, यानी कि ये कौन से ऊपर कहाँ जा रहा है? ये जेड एक्सिस में जा रहा है, ठीक है? गलती से इसको वाई मत कर देना, गलती से बोल रही हूँ, ठीक है? क्योंकि सीधा साफ़ दिया हुआ है हमें एंड हम यही मिस्टेक कर देते हैं। तो ये क्या है? थर्टी थर्टी किलो न्यूटन है, यानी कि यहाँ पर आप थर्टी लिखोगे एंड ये ऊपर की डायरेक्शन में है पॉजिटिव जेड की, यानी कि के कैप आ जाएगा, है ना? और पॉजिटिव आएगा क्योंकि ऊपर की डायरेक्शन में है किलो न्यूटन, ठीक है? एफ़ बार बी देख लो एफ़ बार बी क्या आएगा यहाँ से? अब देखो ये नीचे की डायरेक्शन में है तो जेड एक्सिस में क्योंकि पैरेलल है, कहीं और नहीं जाएगा, या तो वाई में ही होगा, या तो एक्स में ही होगा, या तो जेड में ही होगा, ठीक है? यहाँ पर देखो तो माइनस आप क्या लिखोगे? Minus twenty K cap kilo newton, ठीक है ना? उसके बाद देखो एफ़ ऑफ़ सी, ठीक है? एफ़ ऑफ़ सी यानी कि अगेन वही चीज़, तो यहाँ पर आएगा minus forty K cap kilo newton. सबसे पहला जो बोला है हमें मैग्नीट्यूड ऑफ़ रिजल्टेंट, वो एक सेकेंड में आ जाएगा। क्या करोगे आप? Thirty minus twenty minus forty K cap kilo newton, है ना? क्या आ जाएगा देख लो, थर्टी माइनस ट्वेंटी टेन हो गया, माइनस फोर्टी यानी कि minus thirty K cap kilo newton, ठीक है? तो ये हो गया आपका आर बार, ठीक है? एक तो हमने फाइंड आउट कर लिया, यहाँ पर हमें मिल गए मार्क्स, ठीक है? यहाँ पर मिल गए क्या मार्क्स। अब आपको क्या करना है, आपको रिजल्टेंट फाइंड आउट करना है, ठीक है? रिजल्टेंट के लिए वही आप चीज़ें करोगे, है ना? तो सबसे पहले क्या कर लेते हैं, सारे पॉइंट्स पे जो है हम मोमेंट निकाल लेते हैं। तो मोमेंट एट ए पॉइंट क्या होएगा, आर ओ ए बार, है ना, इंटू एफ़ ऑफ़ ए, वही चीज़ें करनी है, यानी कि ओ ए है, यानी कि ए से ओ जाना है, ए से ओ जाना है। देखो कोऑर्डिनेट्स डायरेक्टली गिवन है तो बिल्कुल कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ओ के कोऑर्डिनेट्स हमारे जीरो जीरो होंगे, ठीक है, जीरो जीरो होंगे। तो देख लो यहाँ पर अब आपको ओ टू ए यानी कि ए से ओ यानी two I cap, two I cap plus two J cap आएगा, है ना। और आपका फोर्स ए क्या है, यहाँ पर से देख लो तो thirty K cap, thirty K cap kilo newton है। तो यहाँ पर आपका क्या आ जाएगा, देखो थर्टी टू ज़ा sixty I cap into K cap, I cap into K cap तो आएगा आपका माइनस ऑफ जे कैप, है ना। यहाँ पर बना दूँ क्या मैं, यहाँ पर बना दूँ I cap J cap K cap, ठीक है, I cap J cap K cap. तो यहाँ पर देखो I, I into K, I into K उल्टा जा रहा है यानी कि माइनस जे कैप हो गया, ठीक है ना। जिनको याद है वो डायरेक्टली कर लो, नहीं तो इतना सा बनाने में कुछ टाइम नहीं जा रहा है। यहाँ पर प्लस सिक्सटी, अब J cap into K cap तो डायरेक्टली हो जाएगा आई कैप, और ये हो गया किलो न्यूटन के अंदर, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट, है ना। अब आपको कर लेना है किसके लिए, एम, अ, बी पॉइंट पे कर लेते हैं, ठीक है, बी पॉइंट पे तो क्या आ जाएगा, वही चीज़ आर ओ बी। खुद से करने का ट्राई करो, कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पर सिर्फ आप मेरे आंसर्स चेक करना, ठीक है। तो यहाँ पर ओ बी यानी B minus O, B minus O यानी कि फोर माइनस ज़ीरो यानी कि four I cap and two minus zero यानी कि प्लस टू जे कैप, ठीक है। एंड एफ बी करना है, एफ बी यानी कि ये एफ बी ट्वेंटी नीचे माइनस ट्वेंटी यानी कि ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी के कैप, ठीक है। तो सिंपली आपको यहाँ पर मिल जाएगा eighty J cap minus forty, यहाँ पर eighty J cap minus forty क्या आएगा, देखो minus forty J into K, J K I cap आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, आई कैप किलो न्यूटन, ठीक है। अब इसके बाद एम सी बार, अ, सी के लिए निकालेंगे मोमेंट एट पॉइंट सी, तो आप जल्दी जल्दी कर लो। अब यहाँ पर और आर ओ सी हो जाएगा, एफ ऑफ सी हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सी माइनस यानी कि फोर माइनस यानी कि फोर आई कैप एंड यहाँ पर प्लस टेन जे कैप, ठीक है। एंड आपका एफ सी क्या है, माइनस फोर्टी के कैप है, तो सिंपली आपका यहाँ पर आंसर क्या आने वाला है, सिक्सटी जे कैप। अब यहाँ पर आई जे आई इंटू के है, आई इंटू के है यानी कि नेगेटिव है, लेकिन ये भी तो नेगेटिव है ना, तो वो पॉजिटिव लिख दिया मैंने, ठीक है। And into minus four hundred I cap आ जाएगा, ठीक है। ये हो गया किलो न्यूटन। तीन ही फोर्सेज हैं तो तीनों के लिए यहाँ पर हो गया। अब आप एट लास्ट निकाल लो किसके लिए, रिजल्टेंट के लिए। तो रिजल्टेंट का हमें पता नहीं है, तो X I cap plus Y J cap है ना, इंटू आपको रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड पता है minus thirty K cap kilo newton. तो यहाँ पर आपका सिंपली क्या हो जाएगा, देखो minus thirty X, minus thirty X I cap into J cap क्या हो जाएगा, माइनस जे कैप यानी कि पॉजिटिव जे कैप लिख लेना, ठीक है। फिर माइनस थर्टी यहाँ पर आ जाएगा वाई। अब यहाँ पर देख लो तो क्या है, J cap into K cap यानी कि आएगा आई कैप, है ना। तो ये हो गया आपका किसके लिए, रिजल्टेंट के लिए। अब डायरेक्टली लगा दो क्या, बाय वेरिग्नन्स थ्योरम, है ना, है ना, कितने सिंपल है ये वाले सम्स, जस्ट आपको प्रोसीजर ध्यान में रखना है, अगेन आई एम टेलिंग। तो यहाँ पर आपका क्या है, summation of forces is equal to what, M R naught, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एम क्या है, यहाँ पर देख लो तो ये है आपका ये thirty X J cap minus thirty Y I cap, ठीक है ना, थर्टी वाई आई कैप। अब आपको क्या करना है, ऑल द फोर्सेस, तो यहाँ पर आपको आई और जे जो है वो वही कर लेंगे हम। देखो यहाँ पर ये फर्स्ट है, ये सेकंड है और ये है थर्ड, है ना। तो इनके जो भी आई जे हैं वो हम लोग क्या कर लेंगे, कैल्सी में डायरेक्टली पुट कर लेंगे। तो यहाँ पर आई वाला देख लो तो सिक्सटी है, यहाँ पर है माइनस फोर्टी, यहाँ पर है माइनस फोर हंड्रेड, यानी कि क्या आ जाएगा यहाँ पर देख लो तो माइनस थ्री एट्टी आ जाएगा। किसके लिए? माइनस थ्री एट्टी आएगा किसके लिए? आई कैप के लिए, है ना, आई कैप के लिए। तो यहाँ पर आपको लिख लेना है, यहाँ पर लिख दूँ मैं minus, minus three eighty I cap, है ना, minus three eighty I cap. अब यहाँ पर देखो तो जे कैप है, जे कैप के लिए minus sixty, minus sixty plus eighty plus one sixty, है ना, तो क्या आ जाएगा वन एट्टी आ जाएगा यहाँ पर, positive one eighty J cap. तो देखो यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर क्या कर लो, ये आई कैप पहले लिख लेना, ये जे कैप बाद में लिख लेना। यहाँ तो मैंने लिख देती हूँ minus thirty Y I cap plus thirty X J cap, ठीक है। तो अब आप क्या करने हैं आपको इक्वेटिंग द कोएफिशिएंट्स, तो यहाँ पर आपको आई के कंपोनेंट्स आई के साथ कर देना है, तो minus thirty Y is equal to minus three eighty, है ना, माइनस माइनस कैंसिल, तो वाई क्या आ जाएगा यहाँ पर से, तो वाई जल्दी से पुट करके देख लो, यहाँ पर आ जाएगा three eighty divided by thirty, तो आ जाएगा twelve point six six, twelve point six six metre. वैसे ही आपको इसके लिए कर लेना है, तो thirty X is equal to one eighty हो जाएगा, यानी कि ये सिंपली एक्स क्या आ जाएगा आपका सिक्स मीटर, है ना। तो ये आ गए आपके पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन, ठीक है। समझ में आ गया होगा, आई होप कि समझ में आ गया होगा, मैंने बहुत सिंपली एक्सप्लेन करने की कोशिश करी। तो चलिए स्पेस पैरेलल के भी दो क्वेश्चंस हो गए, कॉन्करेंट के भी दो क्वेश्चंस हो गए।
अब इसके बाद सिर्फ जनरल spaceforces system बचता है, तो वो आपको नेक्स्ट पार्ट में मिल जाएगा एंड आपका spaceforces का जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching, bye.